Hello and welcome to Learn with Hema's class. My dear students, आज हम करने वाले हैं स्टैंडर्ड टेंथ का English सब्जेक्ट और उसके यूनिट थ्री का 3.2 chapter The Night I Met Einstein, जिसे लिखा है जेरोम वियर्डमैन ने। जेरोम वियर्डमैन एक अमेरिकन प्ले राइटर है, प्लस नॉवेलिस्ट भी है, नॉवेल्स भी लिखते हैं। 1960 में उनको एक पुलित्जर प्राइज मिला है अपने काम के लिए, जो कि एक म्यूजिकल ड्रामा था जिसका नाम था फियोरेलो। इसके लिए उन्हें अवार्ड मिला है। उन्होंने दूसरे म्यूजिशियंस के साथ मिलकर, जैसे कि George Abbott, Jerry Bojack and Sheldon Harnick, इनके साथ मिलकर म्यूजिक और म्यूजिक भी बनाया है और गाने भी लिखे हैं। His book I Can Get It for You Wholesale has also been used for a movie of the same name. उन्होंने एक बुक लिखी है I Can Get It for You Wholesale. ये एक बुक जो है मूवी में भी ट्रांसलेट हुई है, मूवी भी बनाई गई है इसके ऊपर, और उस मूवी को भी यही नाम दिया गया है। तो आप देखना चाहो तो आप ये, अगर आप टाइप करोगे, आजकल तो इंटरनेट पे, गूगल पे जो भी आप टाइप करोगे आपको सब मिल जाएगा। तो ये मूवी आप देख सकते हो। The Night I Met Einstein, ये नरेटर और आइंस्टाइन के बीच का एक एनकाउंटर हुआ है एक पार्टी में किसी और के घर में, जहां पर जेरोम वियर्डमैन को म्यूजिक के बारे में कोई समझ नहीं आ रहा है, तो उन्हें पता भी नहीं चलता है वो म्यूजिकल पीस कब स्टार्ट हुआ और कब खत्म हो गया। तो उनके ही बाजू में आइंस्टाइन बैठे थे। आइंस्टाइन ने जब देखा कि इस बंदे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो वो उन्हें अपस्टेयर्स एक दूसरे कमरे में लेके गए और शुरुआत में एकदम बेसिक से उन्होंने म्यूजिक शुरुआत करी उनको सुनाने की, और एंड में एक पॉइंट ऐसा आ गया कि जेरोम वियर्डमैन को जो म्यूजिकल पीस नहीं समझ में आ रहा था वो एकदम ब्यूटीफुली समझ में आने लग गया। तो ये पूरा जो किस्सा है मैं आपको समझाऊंगी लाइन बाय लाइन पढ़ के, क्योंकि बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती है समझने में, और कई बच्चे कहते हैं कि हमें सिर्फ ओवरऑल समझाइए। ओवरऑल समझाने में प्रॉब्लम ये होती है कि जब आप पैसेजेस सॉल्व करने की बारी आती है तो ओवरऑल में पैसेजेस सॉल्व करने में दिक्कत हो जाती है। इसीलिए मैं जो, जो है ये मेरा स्टार्टिंग से ही मैंने रखा है पॉलिसी कि मैं लाइन बाय लाइन आपको एक्सप्लेन करती हूँ। साथ ही साथ इसके क्वेश्चन आंसर्स भी मैं प्रोवाइड करती हूँ। क्वेश्चन आंसर्स को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप link देख सकते हैं, और आंसर्स मैंने जो सेल्फ रिस्पॉन्स आंसर्स हैं उनको एक्सप्लेन किया है। बाकी तो सब जो भी है ऑब्जेक्टिव टाइप है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। लेकिन हाँ, आप अगर Chapter ध्यान से सुनोगे तो ज़रूर से आपको समझ में आएगा। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो हमेशा से मेरी रहती है वो ये बच्चों की, यदि आप मेरे चैनल के सब्सक्राइबर नहीं हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए मुझे मेरे सब्सक्राइबर्स काउंट बढ़ाने के लिए, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर से शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं The Night I Met Einstein. अब नरेटर के बारे में। When I was very young man I was invited to dine at the house of a philanthropist. After a wonderful dinner our hostess took us to a large drawing room Chairs were being arranged. I am arranging the chairs for a concert, my hostess said. We are going to listen to a very good pianist. अब ये जो होस्टेस है, होस्टेस मतलब जिसने पार्टी ये रखी है, जिसके पार्टी में ये नरेटर जो गए हैं, तो जब वो बहुत यंग मैन थे तब उनको इस फिलेंथ्रोपिस्ट ने इनवाइट किया था। What do you mean by philanthropist? Philanthropist मतलब वो होते हैं जो आ, अच्छे काम करने के लिए डोनेट करते हैं, आ, जैसे रुपए हो गए, कपड़े हो गए, फूड हो गए, मतलब आ, गरीबों के अंदर डोनेट करने, उसे हम फिलेंथ्रोपिस्ट कहते हैं। A rich person who usually donates. तो एक बहुत ही वंडरफुल डिनर हुआ उन लोगों का। उसके बाद में होस्टेस ने उनको सभी को, जितने भी जो गेस्ट उनके घर पे आए थे, सबको जिनको बुलाया था, उन सबको एक बड़े से ड्राइंग एरिया में, ड्राइंग रूम में लेके गए और वहां पर चेयर्स लग रही थी उस वक्त। और जब ये सब गए तो उन्होंने क्या बताया होस्टेस ने कि ये चेयर्स क्यों लग रही है, क्योंकि उन्होंने वहां पर एक कॉन्सर्ट अरेंज किया था और कॉन्सर्ट में क्या होने वाला था, एक पियानिस्ट जो है बहुत ही अच्छा पियानो बजाने वाला था। So we are going to listen to a very good pianist. तो उन्होंने होस्टेस ने कहा कि हम बहुत ही अच्छे पियानिस्ट को सुनने वाले हैं। Though everyone else was very happy, I was not. I did not understand classical music. I thought I was stone deaf. I sat down so that I would not be impolite and waited for the concert to begin. I did not pay attention to the music after it began. अब सभी लोग तो बहुत खुश थे, जैसे ही सुना कि पियानिस्ट आने वाला है, बजाने वाला है पियानो, तो सब लोग बहुत खुश थे, लेकिन मैं खुश नहीं था। क्यों? क्योंकि मुझे क्लासिकल म्यूजिक पसंद नहीं था। तो नरेटर को कौन सा म्यूजिक पसंद नहीं था? क्लासिकल म्यूजिक पसंद नहीं था, क्योंकि उसको ऐसा लगता था, नरेटर को ऐसा लगता था कि वो टोन डेफ है। टोन डेफ मतलब म्यूजिक समझ में नहीं आता है। तो फिर भी, लेकिन फिर भी वो वहां बैठ गया, जो हालांकि उसे पसंद नहीं था, म्यूजिक समझ नहीं आता था, लेकिन फिर भी जो होस्टेस है उसको बुरा न लगे, वो आ, बुरा ना मान जाए, इसके लिए वो वहां बैठ गया और कॉन्सर्ट के शुरू होने का इंतजार करने लगा। एंड जब कॉन्सर्ट शुरू हुआ, म्यूजिक बजने लगा, तो उन्होंने इतना ध्यान नहीं दिया, नरेटर ने उस म्यूजिक पर इतना ध्यान नहीं दिया। After a while I heard everyone clapping, so I realized that the piece was over. मतलब कुछ समय बाद जब सब लोग तालियां बजाने लगे तब मुझे रियलाइज हुआ कि ये जो म्यूजिक बज रहा था वो खत्म हो गया है। Just then I heard a gentle but firm voice saying, you are fond of Bach. और उसी वक्त एक बहुत ही जेंटल लेकिन फर्म वॉइस मुझे बोलती हुई नजर आई और उन्होंने जैसे मुझसे पूछा है, तुम्हें बाक पसंद है? I knew as much about Bach as I did about nuclear physics. I was going to say something ordinary so that I could get out of the situation. I turned in order to look at my neighbor and I saw a very famous face. It was someone with a shock of white hair and a pipe. अब वो कह, अब जो नरेटर को जब पूछा गया, जिस किसी ने भी पूछा है, तो नरेटर को तो उतना ही पता था बाक के बारे में जितना एक न्यूक्लियर फिजिक्स के बारे में उनको पता था। यानी नरेटर को भी बाक के बारे में ज्यादा कुछ, मतलब कुछ भी नहीं पता था, समझो पसंद ही नहीं था शायद, तो पस, इसलिए पता भी नहीं था।
अब वो ऐसे ही कुछ टाइम पास के लिए बोलने वाले थे ताकि वो इस सिचुएशन से बाहर निकल जाए कि कोई सवाल जवाब किसी के साथ ना करना पड़े। तो ऐसे ही उन्होंने टर्न किया देखने के लिए कि जिसने सवाल किया है उसको जवाब दे दे। टर्न किया उसको नेबर को देखने के लिए। लेकिन जब टर्न किया देखने के लिए उस इंसान को जिसने उनको क्वेश्चन किया है तो वो देखा उन्होंने कि वो एक बहुत ही फ़ेमस फेस था, मतलब बहुत ही फ़ेमस आदमी था जिन्होंने उसको सवाल किया था नरेटर को। And it was someone with a shock of white hair and a pipe. और वो कौन था? उसके बाल एकदम है ना वाइट वाइट थे, शॉकिंग कैसे शॉक हुए हुए रहते हैं तो खड़े हो जाते हैं, वैसे shock of white hair and a pipe, और मुँह में एक पाइप था, जो पाइप जैसे सिगार पाइप वगैरह होते हैं जो ब्लो करते हैं वैसा उस टाइप का पाइप था। I knew that I must tell this man the truth. He looked at me as if my answer was very important. और मुझे पता था कि मैं, मुझे सच कहना चाहिए, और वो आदमी जो है जिसने मुझसे सवाल किया वो मेरे तरफ इस तरह से देख रहा था, वो फेमस आदमी मेरी तरफ इस तरह से देख रहा था एज if मेरा आंसर उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, वो वेट कर रहा था मेरे आंसर के लिए। I do not know anything about the Bach, about Bach, I said. I had never heard any of his music. He looked surprised. अब वो कह रहा है कि, नरेटर जो कह रहा है कि मुझे बाक के बारे में कुछ नहीं पता है और ना ही मैंने कभी इसके बारे में कुछ सुना है। अब जब मैंने ऐसे कहा तो वो सरप्राइज हो गया जिसने मुझसे सवाल किया था, वो जो फेमस मैन है, एकदम सरप्राइज हो गए। You have never heard of Bach, he asked. तो मुझसे पूछने लगे क्या तुमने कभी बाक के बारे में नहीं सुना है? He made it sound as if I had said that I had never taken a bath. और वो इस तरह से मुझसे सवाल कर रहे थे एज if मुझे ऐसा लगा जैसे वो मुझसे ये पूछ रहे कि मैं कभी नहाया नहीं हूँ क्या। मतलब उनके लिए ये एकदम अनएक्सपेक्टेड आंसर था कि मैंने कभी आज तक बाक सुना नहीं है और मुझे पसंद नहीं है, पता नहीं है इसके बारे में। I'd like to understand music so that I could understand Bach, I said, but I'm not able to, I am tone deaf. तो मैंने नरेटर को, जो मतलब नरेटर था, नरेटर कहता है कि मैंने उस इंसान को कहा कि मुझे अच्छा लगता है म्यूजिक समझना, लेकिन मैं समझ नहीं पाता हूँ, बाक मुझे समझ नहीं पाता है और मैं समझने की कोशिश करूँ तो भी मुझे नहीं समझ आएगा क्योंकि मैं समझ ही नहीं पाता हूँ, मैं टोन डेफ हूँ, म्यूजिक मेरे समझ में नहीं आता है, मुझे पल्ले नहीं पड़ता है म्यूजिक कुछ भी। The old man got up, तो वो ओल्ड मैन खड़ा हो गया वहाँ से। You will come up with me, he asked. I just remained seated. I am requesting you to come with me, he said again. तो वो ओल्ड मैन जब खड़ा हो गया और उसने फिर मुझे कहा कि तुम मेरे साथ ऊपर चलो, उसने मुझे बोला, लेकिन मैं वहीं पर बैठा रहा। फिर उसने फिर से मुझे रिक्वेस्ट किया कि I request you to come with me, वापस से उसने कहा, तो फिर मैं उठा। So I went up with him. He took me to a room which was, which had a gramophone in it and asked what kind of music do you like. तो मैं फिर उठा, क्योंकि दो बार बोल दिया ना, इसके लिए तो फिर अच्छा नहीं लगता है कि कोई अगर अपने को बार बार कुछ कहे तो। तो मैं उठ गया। फिर वो मुझे एक रूम में लेके गए, वो रूम ऊपर की तरफ एक रूम में लेके गए, वहाँ पर एक ग्रामोफोन था, आप देख सकते हो ये रहा ग्रामोफोन। ये एक मशीन है जो पहले रिकॉर्डेड म्यूजिक प्ले करने के लिए राउंड राउंड डिस्क होते थे, वो प्ले करने के लिए यूज किया जाता था, इसे ग्रामोफोन कहते हैं। तो वहाँ पर उन्होंने पूछा मुझे ग्रामोफोन में, और तुम्हें क्या, किस टाइप का म्यूजिक पसंद है, उन्होंने मुझे ऐसे पूछा कि तुम्हें किस टाइप का म्यूजिक पसंद है।
Well, I answered, I like songs that have words and the kind of music where I can follow the tune. तो मैंने कहा कि मुझे ऐसे गाने पसंद है जिसमें सॉन्ग्स हो, मतलब ऐसा म्यूजिक पसंद है जिसमें गाने हो और इस तरह का म्यूजिक होना चाहिए कि मैं उन गानों के साथ साथ गाना गा सकूं, मतलब मैं ट्यून को फॉलो कर सकूं। He smiled and nodded, obviously pleased. You can give me an example perhaps. तो जब मैंने बोला कि ऐसा होना चाहिए म्यूजिक जिसमें गाना हो और उन गाने के बोल को मैं फॉलो कर सकूं पीछे पीछे, तो उन्होंने स्माइल किया, स्माइल करके अपना सिर हिलाया, आ, मतलब पॉजिटिव वे में अपना सिर हिलाया और ऐसा लग रहा था जैसे मानो मेरी बात सुनकर उनको खुशी हुई है थोड़ी। और फिर वो मुझसे पूछने लगे कि कोई एग्जाम्पल दो मुझे, तुमको किस टाइप का गाना पसंद है। तो I told him I like anything by Bing Crosby. तो मैंने कहा कि मैं, मुझे बिंग क्रॉस्बी द्वारा कोई भी म्यूजिक अच्छा लगता है। बिंग क्रॉस्बी ये कौन है? एक अमेरिकन सिंगर और एक्टर है। At once I could hear Bing Crosby's voice filling the room. और जैसे ही मैंने कहा बिंग क्रॉस्बी मुझे पसंद है, तो वैसे ही उन्होंने बिंग क्रॉस्बी का कोई गाना लगा दिया और उस पूरे रूम में जो है बिंग क्रॉस्बी का गाना गूंजने लगा। Now can you please tell me what you just heard, he said. और फिर थोड़ी देर बाद में बंद करके मुझसे उन्होंने पूछा कि अब अब बताओ कि तुमने क्या सुना। The simplest answer seemed to be to sing the line, so I sang it back to them. तो सबसे बढ़िया आंसर इसके लिए वही हो सकता है जो उन्होंने क्वेश्चन किया कि तुमने क्या सुना, वो ये सबसे बेस्ट आंसर यही हो सकता है कि मैं वो जो जो मैंने सुना है वो मैं गा के बता दूं, तो मैंने गा दिया। He smiled, you are not tone deaf, he said. तो वो हंसे और उन्होंने मुझसे कहा देखो तुम टोन डेफ नहीं हो, तुमको म्यूजिक समझ में आता है। I told him this was one of my favourite songs. तो मैंने उनसे कहा कि ये तो मेरा one of the favourite songs है, something I had heard hundred of times, so it didn't really prove anything. और ये मेरा इतना फेवरेट है कि मैंने उसको कई सौ बार कम से कम सुना है, तो इससे कुछ प्रूव नहीं होता है कि मुझे मैं टोन डेफ नहीं हूँ, क्योंकि इतनी बार सुनने के बाद तो किसी को भी आ जाएगा ये। Nonsense, said Einstein, it proves everything. तो आइंस्टाइन बोलते हैं नॉनसेंस, जो तुम बोल रहे हो सौ बार सुना है इसलिए आ गया है, तो ये सब कुछ बता देता है जो भी तुमने अभी गाया है, it tells everything. Do you remember your first arithmetic lesson in school? अब वो पूछते हैं क्या तुमको पता है तुम्हारा पहला अरिथमेटिक लेसन स्कूल में कैसा था? अरिथमेटिक लेसन है ना, मैथ्स की, मैथमेटिक्स की क्लास जो है आपकी स्कूल में, जब आप पहली बार आपको जब मैथमेटिक्स इंट्रोड्यूस किया गया था तो क्या डायरेक्टली आपको मैथमेटिक्स के लॉन्ग लॉन्ग मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के सम्स दे दिए गए थे? नहीं ना, आपको स्टार्टिंग में सबसे पहले नंबर्स लिखने को दिए रहेंगे, फिर उनको ऐड करना, सब्ट्रैक्ट करना, फिर आपको मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन फ्रैक्शन कराएंगे। डायरेक्टली थोड़ी ना कोई मल्टीप्लिकेशन फ्रैक्शन कराएगा, है ना। So do you remember your first arithmetic lesson in school? Suppose at your very first contact with numbers your teacher had ordered you to work out a problem in say long division of fractions, could you have done it? तो पहले बार में अगर आपको कह दिया गया हो, जब मैथ्स का जस्ट इंट्रोड्यूस ही हुआ है, पहली बार में आपको कह दिया गया हो कि डिविजन्स करो, फ्रैक्शंस करो, तो क्या आप कर पाते थे? नहीं, आपको नंबर्स की नॉलेज ही नहीं है तो कैसे कर पाते थे? लेकिन वंस आपको नंबर्स की नॉलेज हो गई तो आप डेफिनेटली कर पाओगे। नो ऑफ कोर्स नॉट, तो मैंने आंसर किया नहीं, बिल्कुल नहीं कर पाऊँगा। Exactly, it's like learning maths. तो आइंस्टाइन कहते हैं एग्जैक्टली ये मैथ्स लर्न करने जैसा ही है। You have to learn addition and subtraction in order to do multiplication and division. आपको एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन लर्न करना पड़ेगा मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन करने से पहले। Now I am playing something a little more advanced. और ये कहकर आइंस्टाइन ने कहा कि अब मैं कुछ और थोड़ा एडवांस्ड म्यूजिक प्ले करने वाला हूँ। It was John McCormack singing the Trumpeter. Sing that back, he ordered. अब जो दूसरा म्यूजिक उन्होंने लगाया था आइंस्टाइन ने वो था जॉन, जॉन मैककॉर्मैक का द ट्रम्पेटर। और फिर बाद में वो म्यूजिक खत्म होने के बाद में मुझसे कहा कि चलो ये गा के बताओ। And we went on from level on higher level until he was playing just music without words. और ऐसा करते करते हम और एडवांस्ड म्यूजिक, एडवांस्ड म्यूजिक करते करते फाइनली ऐसे म्यूजिक पर पहुँच गए जब म्यूजिक में वर्ड्स ही नहीं थे, गाने ही नहीं थे, सिर्फ और सिर्फ म्यूजिक था। I was amazed that this great man was paying complete attention to me so that I could learn something new. और मुझे तो बहुत ही शॉकिंग फील हो रहा था कि ये जो आदमी है वो मुझ पर इतना ध्यान दे रहा था एज if मैं, ताकि मैं कुछ नया सीख सकूँ। It was as if I was the most important person in this world, in his world. और इस तरीके से मुझे सिखा रहा था वो पूरा ध्यान देकर, जैसे कि मैं उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन हूँ उसके वर्ल्ड में। Suddenly he got up and turned off the gramophone. और ऑल ऑफ अ सडन ये म्यूजिक चलते चलते बीच में वो उठ गए और उन्होंने ग्रामोफोन बंद कर दिया। Now young man, he said, we are ready to listen to Bach. तो अब फिर उन्होंने कहा आइंस्टाइन ने कि नाउ यंग मैन, मेरे, मुझे मतलब नरेटर को, कि अब हम तैयार है बाक सुनने के लिए। We went down and sat in the hall. हम नीचे गए और हॉल में बैठे। Just allow yourself to listen, he said, that's all there is to it. तो और उन्होंने मुझे कहा कि सिर्फ अपने आप को सुनने दो, बस उतना ही है इस चीज के लिए। I have heard that piece many times since that day. तो उस दिन से लेके आज तक मैंने ये पीस बहुत बार सुना है, Bach. But I am never alone. I am sitting beside a small man with a shock of untidy hair and a pipe in his mouth. लेकिन जब भी मैं वो म्यूजिक सुनता हूँ तो मैं कभी अकेला नहीं होता हूँ। मुझे हमेशा ऐसा लगता है कि मेरे बाजू में ये शॉर्ट आदमी खड़ा है जिसके बाल एकदम सफेद है, ऐसे लगता है जैसे कोई शॉक लग गया उनका, उनको, और मुँह में उनके पाइप है। He has eyes that are unusually warm, और बहुत ही वार्म आईज है उनकी, जो नॉर्मली यूजुअली किसी की होती नहीं है। When the concert ended I too was able to clap sincerely. और जब ये कॉन्सर्ट खत्म हुआ तो मैं भी सिंसियरली ट्रूली तालियाँ बजा पाया, क्योंकि मुझे समझ आया, समझ आया तो मैंने तालियाँ बजाई। कब खत्म हुआ मुझे समझ आया। Our hostess came towards us, we both stood up. तो हमारी जो होस्टेस थी, फिलेंथ्रोपिस्ट जिसने पार्टी रखी थी, वो हमारी तरफ आई और हम दोनों खड़े हो गए। I am so sorry Doctor Einstein she said giving me a cold look that you missed so much तो वो आइंस्टाइन को कहने लगी कि I am so sorry और मेरी तरफ़ देखकर, यानी नरेटर की तरफ़ देखकर कोल्ड लुक देने लगी। कोल्ड लुक मतलब गुस्से वाली नज़रों में कि भाई आपकी वजह से, कि मेरी वजह से डॉक्टर आइंस्टाइन ने काफ़ी कुछ मिस किया। तो वो कहने she gave me she said giving me a cold look that you missed so much मतलब आपने बहुत कुछ मिस कर दिया और मेरी तरफ़ इस तरह से देखी एज इफ़ वो कहना चाह रही हो कि मेरी वजह से उन्होंने मिस किया है। I am sorry too he said my young friend here and I however were engaged in the greatest activity of which a human being is capable. तो अब आइंस्टाइन डॉक्टर आइंस्टाइन कहते हैं कि मैं भी sorry I am also sorry why because ये जो मेरा यंग फ्रेंड यहाँ पे है, ये और मैं कुछ ऐसी बहुत बढ़िया एक्टिविटी ग्रेटेस्ट एक्टिविटी महान एक्टिविटी में बिज़ी थे, जो ह्यूमन बीइंग जो केपेबल है उस एक्टिविटी करने के तो उसी एक्टिविटी में हम बिज़ी थे। She looked puzzled really she said and what is that तो वो एकदम कंफ्यूज सी दिख गई जब डॉक्टर आइंस्टाइन ने कैसे किया, ऐसे कहा कि हम बहुत ग्रेट एक्टिविटी में बिज़ी थे हम दोनों जन, जो ह्यूमन बीइंग केपेबल में ऐसी कौन सी एक्टिविटी है जो ह्यूमन बीइंग केपेबल है और इतनी महान? तो वो एकदम कंफ्यूज हो गई। Really she said and what is that तो कंफ्यूज होकर पूछने लगी, सच में? और वो क्या है एक्टिविटी तो Einstein smiled and put his arm across my shoulders तो आइंस्टाइन ने हंस, एक स्माइल दी और अपना हाथ मेरे कंधे पर रखा opening up the frontiers of beauty ऐसे लगा मानो जैसे ब्यूटी के लिए एक मतलब जो हर्डल होता है, रुकावट होता है, उसको ओपन कर दिया कि ब्यूटी आप सबको ही देख सकता है। यानी उन्होंने मुझे म्यूज़िक सिखाया ना, नरेटर को म्यूज़िक सिखाया। तो music is what music is beauty music को एंजॉय करना भी एक ब्यूटी ही है, ब्यूटी को एंजॉय करने जैसा ही है। तो वही opening up frontiers of beauty यानी कि जिसे जो समझ नहीं आ रहा था उसको उसकी समझ मिल गई और वो जब उसे समझने लगा म्यूज़िक को तो उसके लिए वो एक बहुत ही ब्यूटीफुल नज़ारा था। तो ये इसी के साथ मेरा Chapter explanation खत्म होता है। अब इसका एक क्वेश्चन आंसर्स जो है, इसके लिए मैं दूसरा वीडियो बनाऊँगी, लेकिन उसका link आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अभी आप देख सकते हो, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका link मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe stay secure thank you.